फ्रेंड्स फाइनली यहाँ पर सीब्याइसी क्लास टेंट रों क्लास ट्वेल दोनों का यहाँ पर रीचेकिंग का फॉर्म आ गिया है तो अगर आप अपने मार्ग से संतूस नहीं है सबसे बला आपका डाउट है कि कौन-कौन बच्चे को रीचेंग के लिए जाना चाहिए कौन-कौन को नहीं जाना चाहिए तो जाहिए उसके लिए मैंने एक और लेड़ी वीडियो बना रखा है लिंक आपको डिस्कुप्शन बोक्स में मैंने दे दूँगा वहाँ पर जाके पहले वो वीडियो देख लिए उसके बाद आपकी सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि मुझे रीचेंग के लिए जाना चाहिए या फिर ने जाना चाहिए एक बात ध्यान रखेगा आप लो कि जो क्लास टेंथ वाले उनकी जो साइंस की जो कोपी उसमें थोड़ा ज्यादा यहाँ पर मतलब इस्ट्रिक चेकिंग हुआ है वह इसलिवा है क्योंकि आपको पत 50,000 का पनल्टी ना लगिए इसी के डर से वह मजबूरन आपकी कोपी को इस्ट्रिक चेक आउट किए ओके तो ध्यान रखेगा अगर आपको डाउट है अगर आप कॉन्फिरेंट है तो आपको कोई वीडियो देखने जरूत नहीं पड़ेगी प्लीज आपनो रीचेंग ल आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेना यह सीवी सी बस लिखती है ताकि मिनिममम बच्चा रीचेंग लिए अपलाई करें बट यह एक बास ध्यान रखेगा कि प्लीज अगर आपके मास्क जो कम होने के चांसे बिल्कुल ना के बराबर होता है जब अब इतने ज़्यारे को अब बात रहें यहां पर आपको रीचेंग को टोटल तीन प्रोसेस में अपनाना पड़ता है एक बतर कि आपको सब भी कुछ ऑलाइन करना पड़ेगा एक बारा पेमेंट देजेगा तो वो कोई भी केस में रिटन नहीं किया जाएगा यह सब आपका पॉइंट है यह सब जो कॉमन पॉइंट है जो कि मैंने आपको एक्स्प्लैन कर दिया है लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है डाउटनट पर होगा सभी मैस, टेमेस्ट्री, फिजिक्स और बैलोजी डाउट का सफाय है बस सिंप्ली कोश्ण की फोटो गीचो उसे क्रॉप करो और उसे सब्मिट करो बस तीन सेकेंड के अंदर आपको मिल जाएगा बीडियो सोल्यूशन तो यह क्लास 6 से लेकर 12 IIT नि नहीं रहा गिया इसका जो आपका चार्जर फोट क्लास 12 यह दोनों का चार्जर आपको रुपीज फाइब अंडेड है जो टेंज का डेट वो एप्लाइक करने का आपका 20 जुलाइस लेकर 24 जुलाइस तक ध्यान रखीगा जो 12 का डेट हुआ आपका 17 जुलाइस लेकर 21 ज अब एक जो निक्स क्या है कि आपका अगर आपने पहला इसटेप के लिए कीजएगा तो ही आप सेकेंड वाल स्टेप के लेए लिजबल रहीगा तेखि क्या है कि आपका उप्टेनिंग फोटो कोपी और एंसर शीड़ सीट इसमें क्या होगा क्लास के वालों का रूपीज step के लिए apply किया होगा, वही बच्चे second step के लिए apply कर सकते हैं, अब जो third step क्या होगा, यह आपका the evolution, इसमें क्या होगा, जैसे भी अपनी copy को मंगाईगा, CBAC official answer की upload कर देगी, उसकी बद आपको उस answer की सापकी copy को मिलाना, अगर आपको कोई doubt रहेगा, अगर आपको लगेगा कि मुझे इस question में कम marks मिले, या पर गलत marks मिले, तो आप challenge कर सकते हैं, पर question आपका लगेगा, रूपीज 100 जिहान रखेगा, जो बच्चे second step के लिए apply charges किया for class 10 and for class 12, यह रूपीज 100 होने वाला है, जो 10 का date हुआ आपका 10, 10, 11 अगस्ट है, और जो 12 का date हुआ आपका 6 and 7 अगस्ट होने वाला है, तो यह मैंने आपको complete date भी बता दिया, class 10 तो class 12 का, आप यह बहुत ध्यान रखीगा, बहुत ज़्यान रखेगा, बहुत ज़्य अगर last step टक apply करना है, तो आपको around 1500 to 2000 तक देना पड़ सकता है, जो कि मेरे साब से थोड़ा ज़्यादा है, बड़ CBAC एक procedure रखी है, आपको अगस्ट जी verify करवाना है, तो जी हाँ आपको इतना pay करना पड़ेगा, एक बास ध्यान रखेगा, CBC आपको एक point mention करती है, कि आप जी एबलोट नहीं करो सकते है, CBAC को challenge नहीं कर सकते है, यह आपको ध्यान रखेगा, अगर CBAC को आपको challenge करना है, तो आपको यह तीनों step लगाना पड़ेगा, पैसा जादा लगेगा, बट यही step होता, अगर RTI का अंटरगत अगर अपने copy को मंगवाते, तो आप अपनी copy को जी एबलोट नहीं करवा सकते, तो यही अपडेट से जो कि मुझे आपको देनी थी, प्लीज जाकर discussion box में एक video दिया, पहले वो वीडियो जाकर देख लिजिए, वहां से आपका सारा doubt clear हो जाएगा, कि मुझे जी चिंगले apply करना है, यह पर नहीं करना है, कोन बच्चे को क करना चाहिए, कोन बच्चे कोन नहीं करना चाहिए, प्लीज अगर आप लोग confident है, तो जी हां आप reaching के लिए जाएए, प्लीज अगर confident है, तो reaching के लिए apply कर दिजिएगा, चले पर नहीं पर समाप्च करूँगा, आइपों को भी अच्छे लगी होगी, जैसे ही यहां पर start क करीगी CBC, यहां पर 17 को apply, आपका start हो रहा, 12 का, मैं 17 को यह आपको वीडियो बना के बता दूगा, कि आपको apply कैसे करना है, चले पर मिलते नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहे, जै इन, जै भारत,